नमस्कार दोस्तों मेरा नामे डॉक्टर एश्माचेंचाने और आप सबका मेरी होमिपेतिक चैनल में स्वागत है फ्रेंड्स आज आम इस वीडियो में होमिपेतिक रेस्पारेटरी किड की बारे में जानने वाले हैं अभी इस समय में जो वाइरल इंफेक्शन की जो साथ चल रही है उसमें रेस्पारेटरी इंफेक्शन की जो कॉमन सिम्टम से वो है फिवर साती सात नाक में से पानी बेता है आखे लाल हो जाती है खाना खाते समय गले में पेन होता है और अंदर से गले में खीचकी चाट मेसुस होती है और जब हम examination करते हैं तो उस समय जो गला है वो radius दिखाए देता है तो ऐसे समय में और upper respiratory attack infection में और साती सात lower respiratory attack infection में हम कौन-कौन सी होमिपैतिक दवाई या यूज़ कर सकते हैं और उस दवाई के कीट जो रेती है वो घर पे रख सकते हैं उसके बारे में इस वीडियो में हम देखेंगे तो चलो फ्रेंड्स ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स सबसे पहला जो सिम्टम आता है इस रेस्पारिक कंडिशन में तो जो लोग है जिनको allergy है जिनको dust की allergy है कुछ अलग चीज की allergy है तो उनको छिंके जो स्नीजिंग रेती है वो बहुत आती है मतलब फ्रिक्वेट्ली स्नीजिंग आती है एक बार स्नीजिंग आ गई तो एक दो तिन बार नहीं तो दस बार उनको चिंखना पड़ता है तो इस कंडिशन में हम होमिपैथिक की सबसे कारगर दवा लामना माइनर का यूज कर सकते हैं यह दवा हम 6 नए तो 30 पोटेंसी में लेंगे आधे कब पानी में ले सकते हैं नए तो डारेक टंग पे डाल सकते हैं इसको हम फ्रिक्वेटली एक गंटे से दो दो गंटे से रिपीट भी कर सकते हैं जैन फ्रेंड्स नेक्स्ट कंडिशन आती है जिसमें सीर्थ दर्द करने लगता है नाक में से पानी बेना लगता है और साथी साथ जो आके हैं वो लाल हो जाती है और ऐसे लोग जिनको कोल से जाता अग्रिवेशन होता है तो उन लोगों में यह हम ऐलियम सीपा नाम की होमिपेतिक दवा इस कंडिशन के लिए दे सकते हैं एलियम सीपा यह भी दवा हम 6 ने तो 30 पोटेंसी में देगे उसका फ्रिक्वेंट रिपिटेशन करेंगे ने तो 200 पोटेंसी में भी हम यह दवा दे सकते हैं देन कुछ-कुछ लोगों का यह इंफेक्शन के बज़े से गला बेट जाता है वो बोलने पाते हैं सोरने हो जाता है गले में तो इस कंडिशन में हम कॉस्टिकम नाम की होमिपेतिक कारगर दवा यूज़ कर सकते हैं यह कॉस्टिकम है वह 6 ने तो 30 पोटेंसी में लेगे सुभे दुपे शाम ले सकते ने तो एक एक और दोदो गंटे से इसको हम रिपीट कर सकते देन अभी का जो वाई इंफेक्शन चल रहा है उसमें टॉंसिल आटिस की भी शिकायत बहुत जाता है जो हमारे टॉंसिल रहते हैं उनका इंफ्लामेशन हो जाता है डूटी इंफेक्शन रेडनेस हो जाता है और हम जब कुछ भी चीज़ खाते हैं तो हमको खाने में और वह चीज़ निगलने में तकलिव होने लगती है तो इस कंडिशन में हम हिपारसल्प नामक दवा यूज़ कर सकते हैं इन एकुट टॉंसिल आटिस अगर राइट साइड का टॉंसिल से तो हम मर्ग आयोड फ्लेव नामक दवा यूज़ कर सकते हैं नहीं तो अगर लेफ साइड का टॉंसिल आटिस है तो उसमें हम मर्ग आ पूर्व ट्रक्यों ब्रॉंचाइटिस रेता है उनको ब्रॉंचाइटिस की शिकायत रेती है सुकी खासी रेती है तो इस कंडिशन में हम स्टिक्ता पल्मोन नाम की दवा युज़ कर सकते हैं उसको हम 200 ने तो वन्यम फोटिंसी तक ले सकते हैं उसका फ्रिक्वेट करने लगते हैं तो अगर ऐसी ही ड्राय खासी है तो इस कंडिशन में हम स्पॉंजिया नाम की दवा यूज़ कर सकते हैं स्पॉंजया इस सुखी खासी के लिए हम दे सकते हैं जिनको ड्राय कोल्ड वेदर से अग्रिवेशन है उन लोगों को हम दे सकते हैं जिन लोगों को जो खासी है उसमें से बलगम निकलता है मतलब सुखी खासी ने बोलते हैं उसको वेट कब बोलते हैं जो बलगम आता है वह एलोईश कलर का है ग्रीनिश कलर का है और ज्यादा खास्ते के बाद वह बहार निकलता है तो इस कंडिशन में हम पल्सिटिला नाम की होमिपैथिक दवा यूज़ कर सकते हैं जो कुछ लोगों को अस्तमा रहता है जिनको क्रॉनिक अस्तमा है बट अभी जो वाइरल का सिजन चालू है तो इसमें उनको एकुट एक्जसबरेशन होता है मतलब एकुट सिम्टम आते हैं जिसमें सुखी खासी ज्यादा बढ़ जाती है देन उनको सास फून लगता है तो ऐ अईसे कंडिशन में हम कुन सी दवा दे सकते हैं कि यस हम अस्तमा के कंडिशन में और यह चोटे से एकुट सिम्टम में हम बलाटा और इस नाम की दवा दे सकते हैं इसको सब्सक्राइब करेंगे तो एक गंटे और दो दो गंटे से हम उसको रिपीट करेंगे जिसमें हमारी जो श्वास न लिया है वो उसका सुजन हो जाता है और उसके वज़ेंचे जो खासी आती है वह बलगम आता है वह जल्दी निकलता नहीं है जादा खासने के बाद ही वह ब ग्राइंडेलिया नामग होमिपैतिक दवा ले सकते हैं ग्राइंडेलिया को हम 60 नहीं तो 30 CH पोटेंसी में हम लेंगे उसको भी सुभे दुपे शाम हम रिपीटेशन कर सकते हैं नहीं तो अगर स्वेरेटी जादा है तो उसको एक गंटे और दो दो गंटे से हम रिपीट क सकते हैं और साथी साथ यह दवा हम जब लेते हैं उसके साथ हमको सुभे दुपे शाम जो गुनगुना पानी रेता है उसकी हमको गुलनिया करने चाहिए साथी साथ सुभे दुपे शाम हम हल्दी का दूद पी सकते हैं और हम मास का जरूर यूज़ कर सकते हैं क्योंकि हमा गरवालों को नहीं तो भार जो लोग है ते उनको infection ना पूझे तो चल फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही thank you